मैं लड़कियों से कहना चाहता हूँ कि भाई देख लेना जो लड़का किसी समाज से नफरत करता हो उना अच्छा पती बन सकता है न प्रेमी बन सकता है न भाई बन सकता है देख लेना ऐसे किसी लड़की से आईटी सेल वाले से शादी मत कर लेना भाई बता रहा हूँ ध्यान से पता चला कि दहेश तो नहीं देना चाहिए माबाप ने चोरी छुपे कुछ पैसा दिया लाखो रुपे भी गए और मिल गया और नफरत करने वाला तो वो प्रेमी नहीं हो सकता है मुखबत बहुत जरूरी है दोस्त मिट्टी से भी और इंसान से भी ऐसा नहीं हो सकता कि इंसान से मुखबत ना करो और कहो कि हम मिट्टी से मुखबत करते हैं हम मिट्टी से मुखबत इसलिए करते हैं कि उस मिट्टी में बसने वाले इंसानों से भी मुखबत करते हैं ये बात ध्यान रखिएगा दूद मागोंगे तो खीर देंगे कश्मीर मागोंगे तो चीर देंगे औरे ये वाला टॉपिक है चलो इसी तरह से करो आप उस डिबेट को ध्यान से देखिए ध्यान से देखिए माल लिए कि आप मोदी समर्थकी है क्या वो इस डिबेट में आपको तरह तरह की सुचनाई दी जा रही है एक समर्थक का भी अपना एक सेल्फ रिस्पेक्ट होता है कि वो चीजे जानना चाहता है तो क्या वो मीडिया आपको ठंक से बता रहा है आपका सेल्फ रिस्पेक्ट बढ़ा रहा है वो तरसल आपको इंसल्ट करता है रोज कि आप उनके वोटर है आपको गलत बाते बताकर जूट बाते बताकर लाल रंग का टांग बेगा जेनमिया नंस्वामी के खिलाब कुछ होगा सब साइलेंस पे चले जाएंगे आजम खान के आप बकरी पे भी केस होगा घंटो घंटो बहस होने लगेंगे तो वो आपको हमेशा एक अपने पडोस के मुसल्मान को वो हमेशा दुश्मन के रूप में देखना सिका रहा है आज इन दौर में बीजेपी के आईटी सेल के प्रभारी है विक्की मित्तल फेस्बुक पे उन्होंने क्या लिखा कि गोटसे जी की पिस्टॉल की निलामी करवा दी जी ये पता चल जाएगा देशवक्त थे की आतंगवादी थे हम यहाँ पर आ गए गांधी को मारने वाले के लिए ताली बजा के आप हिंदुस्तान नहीं बना सकते नहीं बना सकते हो आप जिस देश में गांधी के हत्यारे को देशवक्त कहा जा रहा है तो गांधी क्या आतंगवादी थे अब हम यहाँ पर आ गए हैं क्या हम आपने उनको वोट दिया तो इसकी सजा इतनी दी जाएगी आपको कि आपको मुर्खों के जुंड में बदल दिया जाएगा कि एक वोट देने के बदले आप कितना प्यार करते हैं प्रधान मंत्री को लेकिन उसके बदले में आपको उस जुंड में बदला जा रहा है कि आप गांधी के हत्यारे को बोर्ष से जी कहें थोड़ा सावधान रहिए हो क्या रहा है इस देश में और वो फेस्बुक पे लिख रहे है ये कभी हुआ था कभी नहीं हुआ था क्योंकि ये politics, IT cell और media ये मान के चलता है कि आपने अपनी बुद्धी स्थगित कर दिया आपने बुद्धी नहीं है मैं नहीं मानता मैं उनके वोटर को बहुत सम्मान से द्यानता हूँ मुझे मालूम है कि वो एक अलग तरीके से सोच रहे है लेकिन उनसे वो चुकि उनको वोट देते हैं उनसे बदला नहीं लिया जाना चाहिए उनको सजा किस वाद की दी जा रही है कि उनसे ये कहा जा रहा है अब चुकि तुम उनको वोट देते हो तुम अब मुसल्मानों से नफरत करने लगे हो तो चलो आप गोट से को भी गोट से जी बोलो फिर मालूम नहीं अगले बार आप आपसे क्या कराएंगे आपके हाथ में बम दे देंगे कहेंगे जाके फट जाओ कहीं पे तुम नौकरी मत मांगो ये मत कीजिएगा ये मत कीजिएगा ये शर्म की बात है कि हमारे देश में गांधी की हत्या होई और ये उससे भी जादा शर्म की बात है कि एक राजनितिक दलका कारेगर तक फेस्वुक पे लिख रहा है गोटसी जी कि पिस्टॉल निलामे कीजिए तो खरीदने वाले लोग आ जाएंगे और उसके दो करोड देके साबित हो जाएगे दिश्वक्त है गांधी की लाठी की कोई कीमत नहीं है दोस्तों कोई कीमत नहीं है उनकी लाठी की उस लाठी को उन्होंने कभी किसी पर नहीं चलाई तो ये मत होने देना हाला कि अब देर हो चुकी है